वेल्कम बैक तो मैं चैनल अंजु जॉल इंवन क्रियेशन दोस्तों आज में देखर आए केरमिल वालनेट रेसिपी दोस्तों तो इसमें पढ़ने वाले इंग्रीडेंट्स देख लेते हैं हम यह जो अपरूट है यह मैं ले रही हो यह वन एंडा हाफ कप है और मेरा मेजरमेंट कप जो है वो 250 ml का यह ब्राउन शुगर हाफ कप यह ग्रेटेड गुड हाफ कप मक्षन 2 तेबल स्पून और अब हम इसको थोड़ा सा रूस्ट कर लेंगे चटक में तक खुचबू आने तक तिल को इसको थोड़ा सा रोस्ट करने में जाय से ज्यादा पांच चार पांच में प्लकते हैं तो यह चटक में लग जाएगा तो फिर हम गैस आफ कर देंगे अब हम इसको निकाल देते हैं और इसी पैन में अब हम इसको ड्रायर रोस्ट करेंगे जो हमारे वालनेट्स है इसको थोड़ा सा भूनेंगे इनको भी थोड़ा सा हमें जो हलका सा सीला पन होता है वो निकल जाता है थोड़े करारे क्रिस्पी हो जाते हैं यह तो इसको हम थोड़ा सा भूनेंगे 2-3 मिनिट के लिए दोस्तों मैं इंस्टाग्राम पे भी वीडियो डालती रहती हूं तो आप अहां पे भी मेज़े फॉलो कर सकते हैं अब यह हो गए हम इनको निकाल लेते हैं अब उस ही पैन में हम 2 तेबल स्पून बटर डालेंगे और इसको थोड़ा सा मैड़ी कर लेंगे और इसमें यह 1-2 पॉप शुगर डाल देंगे ब्राउन शुगर दोस्तों अगर आप प्राउन शुगर ना हो तो आप गुड़ भी ले सकते हैं वह आपको एक प्रीन आप पूरा तो अब इसको हम थोड़ा सब चलाते हैं और इसके साथ ही मैं यह गुड़ भी डाल देती और ग्यास टेम लोग ही रखनी है और इसको चलाते रहें जब तक यह मैल्ट ना हो जाए अची तरह इसमें जाग से आगया अब यह शुरू होने वाला पूरात होगी यह देखिए अब यह हो गया कैरमेडाइस्ट अब गैस ऑफ कर देंगे हम और यह वालनिट इसमें डाल देंग और इसको जल्दी जल्दी चलाएंगे अची तरह से इनको इसमें कोट करेंगे कि जो हमारी सॉस है इसमें अची तरह इसको पूरा पची तरह कोट करना होगा यह देखिए इस तरीके से और अब यह जो दिल है यह इसमें डाल देते हैं थोड़ा गैस आ फुलक के इसमें डालना और इसको मिक्स करना है इस अब जल्दी से दोस्ते इसको हम बटर पेपर तो आब शिला देंगे अलग ळग करना फिरेगा हमें इसको बिलकूल फेल इतो यह इस पख जाएगा एग कूम शांपन जाएगा इसको मF blend जख जाएगा इसको मैं अलग लग करना होगा कि ऑवा थोड़ा सा ends mm अ झालग में बटरना का और इसको तुटना होने दिल्द जल जल्दी ठंडा होकर जल्दी हो जाएगा तो मैं हाथ से कर रहे हैं तोड़ा फंडा हो गया अलग लग कर रहे हूं दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो इन्हें सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडि कर दो जाता है यह आपको इसकी आवाज सुनके भी लग रहा होगा दोस्तों तो और खाने भी बहुत ही अच्छा लगता है बहुत क्रिस्पी कर आ रहा और वालनेट तो वैसे भी हल्दी होते हैं तो आप भी घर में ट्राइक कर सकते हैं सब कुछ इसमें हेल्दी पड़ा हो गया कोड़ भी हेल्दी होते हैं और तिल भी हेल्दी होता है और ब्राउम चुगर भी मैंने डाली है गुड़ भी हेल्दी होता है तो आप ट्राइ कर सकते हैं यह देखिए दोस्तों यह त्यार हो गए है और मने खाके देखा था तो घर में भी सबको दिया खाने के लिए खिलाया तो सबको पसंद आया है और यह कभी भी बना सकते हैं इसको जाय से जादा हमें 15-20 मिनित लगते हैं बनाने में तो आप भी जरूर ट्राय करिएगा थpción क्या है ध symmetry जो दो आपै तेसेग घौरी जार बनाने है